दोस्तों, बारिश के मौसम में अगर pyaj ke pakode खाने को मिल जाएं, वो भी एकदम क्रिस्पी, तो मज़ा ही आ जाएगा। और साथ में हो चाय, तब तो फिर कहना ही क्या। आप इस तरीके के pyaj ke pakode बहुत ही आसानी से बना सकते हैं और बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। और जिस तरीके से मैं बता रहा हूँ, देखिए आप आज आ रही है ना, बहुत ही क्रिस्पी बने हैं। तो देर न करते हुए चलिए किचन में बनाना शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही पास में बने घंटे पर भी दबा दें और उसके बाद में ऑल पर क्लिक करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। pyaj ke pakode या Kandha Bhaji बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 5 प्याज लिए हैं। इन्हें सबसे पहले छील लिया है और अच्छी तरीके से धो लिया है। और इस तरीके से जो है हम लोग यहाँ पर 6 से 7 जो है वो हरी मिर्च ले लेंगे। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, जो प्याज का ये ऊपर वाला हिस्सा होता है ना, इसे आपको निकाल देना है। ये मैं किस लिए निकाल रहा हूँ आपको वीडियो में आगे पता चल जाएगा। सारे प्याज का आप इस तरीके से जो है वो निकाल दीजिए, बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। और इसके बाद में हम लोग प्याज को जो है वो काट देंगे। आपको प्याज को यहाँ पर बहुत ज़्यादा छोटा छोटा बिल्कुल नहीं काटना है। प्याज को हम लोग लंबा लंबा जो है वो काटेंगे। बस इस तरीके से आप जितना महीन कर सकते हैं उतना करिए, बट प्याज को हमें लंबा लंबा रखना है, क्योंकि जो pyaj ke pakode होते हैं ना, इस तरीके से लंबा लंबा आप प्याज काट के डालेंगे ना, खाने में तभी बहुत ही बढ़िया लगेंगे। छोटा छोटा प्याज इसमें बिल्कुल भी बढ़िया नहीं लगता है। तो इस तरीके से आपको जो है वो फाइन प्याज जो है वो सारा काट लेना है, बट लंबा लंबा काटना है। और अगर आप चाहें तो कुछ लोग जो है वो इस तरीके pyaj ke pakode में आलू भी डालते हैं, तो आप चाहें तो आलू भी डाल सकते हैं। आलू को आप छोटा छोटा काट लीजिए। मैं तो यहाँ पर नहीं डालना हूँ, मैं सिर्फ जो है वो प्याज और हरी मिर्च की ही भाजी बना रहा हूँ। इस तरीके से जो है pakode आप बनाएंगे ना, बारिश में बहुत ही बढ़िया लगते हैं। और चाहे आप सुबह खाइए या फिर शाम, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। अब हम लोग क्या करेंगे, इस तरीके से जो है वो प्याज के लच्छे जो है वो सारे निकाल लेंगे। जो डंठल ऊपर से हल्का सा गोल गोल होता है ना, उसे हटाया था। इससे क्या होगा कि यहाँ पर लच्छे बहुत ही जल्दी से जो है वो अलग अलग हो जाएंगे। आपको इस तरीके से जो है वो हाथ से दबा दबा के प्याज को बिल्कुल अलग अलग कर देना है, ताकि जो इससे क्या होगा कि जो है pyaj ke pakode ना बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। तो इस तरीके से जो है हमने सारा प्याज यहाँ पर तैयार कर लिया है। अब इसे एक बड़े से बोल में हम लोग यहाँ पर ट्रांसफ़र कर देंगे। और इसके बाद में कुछ नहीं करना है, हम लोग जो है वो हरी मिर्च है उसे भी जो है वो छोटा छोटा काट लेंगे। अगर आपको हरी मिर्च ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा हरी मिर्च डालिए, आपको बहुत ही बढ़िया लगेगा। अदरवाइज़ अगर आप चाहें तो यहाँ पर स्किप भी कर सकते हैं हरी मिर्च को। हरी मिर्च को भी हम लोगों ने जो है वो यहाँ पर छोटा छोटा काट लिया है। अब इसके बाद में हम लोग इसे प्याज के साथ में ही जो है यहाँ पर ऐड कर देंगे। और इस तरीके से आप कभी भी भाजी बनाइए तो बस एक चीज़ का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि प्याज को जो है वो बहुत ज़्यादा छोटा नहीं काटना है। और मैं यहाँ पर दोस्तों जो है वो थोड़ी सी अजवाइन यूज़ कर रहा हूँ, 1/4 टी स्पून। इससे क्या होता है, pakode हम लोग कितने भी खा लें तो जो है हमारा पेट वगैरह सही रहता है, तो इसलिए यहाँ पर अजवाइन का यूज़ करना ज़रूरी है।
साथ ही मैं यहाँ पर जो है वो आधा चम्मच साबुत धनिया यूज़ कर रहा हूँ। साबुत धनिया बिल्कुल ऑप्शनल है, मुझे पकौड़ों में साबुत धनिया बहुत ही ज़्यादा पसंद है इसलिए मैं डाल रहा हूँ। अगर आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं। साथ ही हम लोग यहाँ पर आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर यूज़ करेंगे और आधा चम्मच से कम मतलब 1/4 टीस्पून हम लोग काली मिर्च का पाउडर यूज़ करेंगे। और एक अच्छा सा कलर देने के लिए आधा चम्मच मैं यहाँ पर हल्दी पाउडर यूज़ कर रहा हूँ। और जो है टेस्ट के अकॉर्डिंग हम लोग यहाँ पर नमक ऐड करेंगे। आप 1 चम्मच नमक डाल दीजिए, आपका काम हो जाएगा। आप जब भी प्याज के इस तरीके से पकौड़े बनाएं तो बेसन आपको बहुत ज़्यादा नहीं यूज़ करना है। लगभग मैं यहाँ पर 1 कप बेसन यूज़ करूँगा। आधा कप मैंने अभी डाल दिया और आधा कप मैं अभी थोड़ी देर में ऐड करूँगा। तो आपको क्या करना है कि इसमें प्याज को ज़्यादा रखना है। बहुत ज़्यादा बेसन डालने से जो है वो प्याज के जो पकौड़े होते हैं ना, उनका टेस्ट नहीं आ पाएगा बढ़िया। और पानी आपको बहुत थोड़ा थोड़ा करके डालना है। मैंने हल्का सा पानी लिया है और इसे आपको बिल्कुल भी जो है वो इस तरीके के पकौड़े बनाए तो कभी भी इसे गीला नहीं करना है। आपको बिल्कुल प्याज और बेसन को सूखा सूखा रखना है। मैं यहाँ पर 2 चम्मच जो है वो कॉर्नफ्लोर ऐड कर रहा हूँ। आपके पास अगर कॉर्नफ्लोर नहीं है तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप यहाँ पर चावल का आटा ऐड करिए, इससे बहुत ही जो है पकौड़े क्रिस्पी बनेंगे और खाने में बहुत ही बढ़िया लगते हैं। तो मेरे पास चावल का आटा नहीं था, मेरे पास कॉर्नफ्लोर है, तो मैं यहाँ पर 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर ऐड कर रहा हूँ। और इसके बाद मुझे थोड़ा सा बेसन जो है वो कम लग रहा है। एक्चुअली जो प्याज है वो हल्का सा बन जाना चाहिए पूरी तरीके से। जो है वो पकौड़े जैसे बनते हैं ना, जैसे कि आलू की टिक्की के पकौड़े बनते हैं तो उसमें पूरा बैटर जो है लपेट दिया जाता है, बहुत ज़्यादा बेसन होता है, वो नहीं करना है। बस ये है कि प्याज हल्का सा बन जाए, मतलब ये ऐसा नहीं है कि हमने ऑयल में डाला तो सब अलग अलग हो गया, नहीं, इस तरीके से बन गया ना, बस आपको जो है वो सीधे तेल में इसे डाल देना है। तेल को मैंने यहाँ पर अच्छी तरीके से एक बार गैस पर जो है वो गर्म कर लिया है और उसके बाद जो गैस का फ्लेम है ना उसे आप हल्का सा जो है वो कम कर दीजिए, मतलब मीडियम टू लो फ्लेम पे, ताकि हमारे पकौड़े जो है वो अंदर से अच्छी तरीके से कुक हो सकें। वरना क्या होगा कि ऊपर ऊपर अच्छे से पक जाएंगे और अंदर जो है वो अच्छी तरीके से नहीं पकेंगे। और इस तरीके से आपको जो है क्या करना है कि यहाँ पर पहले ऑयल को जो है एक बार अच्छी तरीके से गर्म करना है, उसके बाद में यहाँ पर पकौड़े डालने हैं। और हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पर 80% इन्हें पकौड़ों को एक बार पका लेंगे और उसके बाद में इन्हें बाहर निकाल लेंगे और उसके बाद में इन्हें 5 मिनट रेस्ट देंगे, फिर रीफ्राई करेंगे। तो इस तरीके से जो है वो पकौड़े में क्रिस्पीनेस आ जाती है और खाने में बहुत ही बढ़िया लगते हैं। तो 80% जो है वो कुक हो चुके हैं, तो हम सारे पकौड़े यहाँ पर निकाल लेंगे और उसके बाद में हम लोग क्या करेंगे कि इसमें दूसरा बैच डाल देंगे और जब वो भी पक जाएगा तो फिर सारे पकौड़े जो है वो एक बार में ही कढ़ाई में डाल देंगे। इस तरीके से पकौड़े आप बनाएंगे ना, बहुत ही ज़बरदस्त लगते हैं और खाने में और देखने में बिल्कुल मार्केट में जैसे मिलते हैं ना, जो फेमस पकौड़े की शॉप होती है वहाँ पे मिलते हैं, सेम वैसे ही आपको लगेंगे। इस तरीके से हम लोग क्या करेंगे कि जो हमारा बेसन और प्याज बचा था उसके भी यहाँ पर पकौड़े डाल देंगे। तब तक क्या होगा कि वो वाले जो पहले निकाले थे ना वो हल्के से ठंडे हो जाएंगे और उन्हें फिर रिफ्राई करेंगे तो बहुत ही बढ़िया लगेंगे। आप कभी भी इस तरीके से पकौड़े डालिए तो उन्हें कम से कम आपको 20 से 30 सेकंड जो है वो बिल्कुल नहीं डिस्टर्ब करना है, ताकि एक बढ़िया सा शेप आ जाए और जो है थोड़े से पक जाए। फिर आप जो है इन्हें इस तरीके से चला के और चारों तरफ से अच्छी तरीके से जो है वो सेक लीजिए।
तो ये pakode भी लगभग 80% जो है वो डन हो चुके हैं। तो इन्हें हम लोग जो है वो बाहर निकाल लेंगे। और उसके बाद में एक बार हम लोग क्या करेंगे, ऑयल को अच्छी तरीके से गर्म करेंगे, बिल्कुल धुआं हल्का सा निकलना चाहिए। और सारे pakode हम लोग जो है इसमें डाल देंगे। हम लोग एक एक कर यहाँ पर pakode डालेंगे। जो सबसे पहले निकाले थे उन्हें पहले डालेंगे, जो सबसे लास्ट में निकाले थे उन्हें सबसे लास्ट में डालेंगे। और इस तरीके से आप फटाफट बना लीजिए, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। 15-20 मिनट में आपके pakode बन जाएंगे। एक तरफ आप चाय रख दीजिए, जितनी देर में चाय बनेगी उतनी देर में ही आपके pakode बिल्कुल तैयार हो जाएंगे। और चाय के साथ में हरी चटनी के साथ आप इन्हें ट्राई करिए, सबको बहुत पसंद आने वाले हैं। तो उसके बाद में जब हाई फ्लेम पे गैस है तो आपको इसमें जो है वो इसे चलाते रहना है, छोड़ना बिल्कुल नहीं है, अदरवाइज ये ऊपर से जो है वो हल्के से काले पड़ सकते हैं। तो आपको जो है वो फटाफट जो है वो इन्हें पक जो है ये रेडी हो जाएंगे। आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा, 20-30 सेकंड लगेंगे दोबारा रिफ्राई करने में। और देखिए कितने बढ़िया हमारे pakode लग रहे हैं। और बस गैस को जो है वो हल्का कर दीजिए, अगर आपको लग रहा है कि जो है वो इसका कलर ज़्यादा डार्क हो जाएगा तो। और जो है हमें सारे pakode यहाँ पर निकाल लेने हैं। इतने बढ़िया बढ़िया pakode हैं ना, बारिश के मौसम में खाने को मिलेंगे तो बिल्कुल मज़ा आ जाएगा। तो इस तरीके से हम लोग जो है वो सारे pakode यहाँ पर निकाल लेंगे। मैंने इसे एक जो है पहले बोल में निकाल लिया था, इसके बाद में एक प्लेट में रख लेता हूँ। और साथ में हम लोग रखेंगे यहाँ पर लाल चटनी और गर्मा गर्म चाय, और बहुत ही बढ़िया तरीके से इंजॉय करेंगे। तो इस तरीके से जो है हमने एक प्लेट में यहाँ पर सारे pakode सेट कर दिए हैं। और इसके बाद में यहाँ पर जो है दोस्तों हरी मिर्च डालना बिल्कुल मत भूलिए। आप ऑयल में इसे थोड़ा सा जो है वो फ्राई कर लीजिए और हरी मिर्च साथ में आप खाइए, बहुत ही बढ़िया लगते हैं तीखी तीखी। तो pakode के साथ में जो है वो हरी मिर्च को बिल्कुल भी मिस मत करिए। और हमारे pakode बिल्कुल तैयार हैं। एक पकौड़ा मैं आपको तोड़ के दिखाता हूँ कि कितना क्रिस्पी है। तो है ना दोस्तों, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही क्रिस्पी। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ में इसे ज़रूर शेयर करिए।
तो अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को Subscribe करके जो पास में बेल आइकन होता है उसे भी प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालता हूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और बस दोस्तों जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।
Alright, alright, alright.